तो उन उत्तर के लिए प्रश्न को समझें, रुकें वहां पर, उत्तर को प्लान करें और फिर लिखें। तो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास, जिसमें बहुत सारी चीज़ें रिपीट भी हो सकती है, लेकिन पूरे सिलेबस के पेपर जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है वो पूरे सिलेबस में से बनाए गए हैं, unit first to unit fifth में। तो स्टार्ट करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न। यूनिट फर्स्ट से अहस्तक्षेपवादी राज्य, इसमें लेसे फेयर, लेसे फेयर स्टेट, अहस्तक्षेपवादी यानी हस्तक्षेप नहीं करना है, व्यक्ति को अकेला छोड़ देना है। यह एक आर्थिक सिद्धांत भी माना जाता है। इसमें व्यक्ति को आर्थिक मामलों में पूरी स्वतंत्रता दी जाती है। अहस्तक्षेपवादी राज्य वर्तमान में कहीं भी प्रचलन में नहीं है और ये नकारात्मक राज्य के दर्शन पर आधारित है। लेसे फेयर स्टेट की अवधारणा थी, उसका जन्म फ्रांस देश में हुआ था, लेकिन इस अवधारणा को लोकप्रिय बनाया था विंसेंट डी गोर्ने ने। इसमें यह कहा गया है कि व्यक्ति को अकेला छोड़ दो। लेसेज फेयर का मतलब यही है, व्यक्ति को अकेला छोड़ दो, उसके जीवन में हस्तक्षेप नहीं करना है। वर्तमान में कहीं भी यह अवधारणा प्रचलित नहीं है। और इसका जो स्वर्ण काल रहा है वो रहा है उन्नीसवीं सदी। दूसरा है समाजवाद। समाजवाद, सोशलिज्म, यह विचारधारा यानी जहां भी वाद शब्द दिखे, वाद का अर्थ होता है विचारधारा, आइडियोलॉजी। तो एक ऐसी विचारधारा जो समाज में आर्थिक विषमता को दूर करना चाहती हो, यानी समता स्थापित करनी है, ऐसे जो राज्य होते हैं वो समाजवादी राज्य कहलाते हैं और ऐसी विचारधारा कहलाती है समाजवाद। इसकी शुरुआत 19वीं शताब्दी से हुई थी और ये कैपिटलिज्म, जो भी पूंजीवादी विचार थे उनके विरोध में ये विचारधारा पनपी। समाजवादी राज्य में राज्य को सर्वे सर्वा माना जाता है और व्यक्ति को साधन माना जाता है, यानी राज्य को साध्य माना जाता है और व्यक्ति को साधन माना जाता है। और जितने भी उत्पादन और वितरण के साधन होते हैं उस पर पूरे समाज का स्वामित्व माना जाता है। ये समाजवादी राज्य होता है, ऐसा राज्य जो समाजवाद का पोषक हो। एक होता है प्रशासनिक राज्य, एडमिनिस्ट्रेटिव स्टेट। वर्तमान राज्य के कार्य बहुआयामी हैं। इन कामों को देखकर वर्तमान राज्य का स्वरूप हमें प्रशासनिक नजर आता है, क्योंकि प्रशासन से हर आम नागरिक की बहुत ज़्यादा अपेक्षाएं होती है। ड्वाइट वाल्डो ने 1948 में अपनी पुस्तक द एडमिनिस्ट्रेटिव स्टेट में कहा है कि वर्तमान जो लोकतांत्रिक राज्य है उसका बेस है ब्यूरोक्रेसी, नौकरशाही, इसलिए आज का राज्य प्रशासकीय राज्य है।
इस राज्य में गर्भ से कब्र की अवधारणा फलीभूत होती दिखाई देती है। डिमोक ने इसी चीज पर कहा है कि प्रशासन का दर्शन अब जीवन दर्शन के समान है। लोकतंत्र का शाब्दिक अर्थ, लोक का अर्थ जनता और तंत्र का अर्थ होता है शासन, यानी लोकतंत्र का शाब्दिक अर्थ क्या हो गया? जनता का शासन। शाब्दिक अर्थ में कभी भी हमें किसी विचारक की परिभाषा नहीं लिखनी होती है, हमें केवल उसका शाब्दिक अर्थ बताना होता है। लोक का अर्थ क्या है, तंत्र का अलग। इसलिए छोटे-छोटे प्रश्नों पर ध्यान देना होता है। अंग्रेजी शब्द डेमोक्रेसी से बना है, जिसमें डेमोक्रेसिया एक ग्रीक वर्ड है। Democracia is a Greek word, democracy is an English word. लोकतंत्र में डेमोक्रेसिया ग्रीक वर्ड। लोकतांत्रिक समाज या लोकतांत्रिक राज्य, यहाँ पर राज्य भी आ सकता है, यह ध्यान रखना है। जिस समाज में लोकतंत्र के मूल्य और आदर्श स्वीकार किए जाते हों, जहाँ रूल ऑफ लॉ यानी विधि का शासन प्रवर्तित हो, जहाँ बहुमत का शासन हो, लोगों को निर्णय निर्माण में पूछा जाता हो, लोगों की भागीदारी हो, इसमें राज्य को साधन माना जाता है। समाजवादी राज्य में राज्य को साध्य माना जाता है और व्यक्ति को साध्य माना जाता है लोकतांत्रिक समाज में। जबकि समाजवाद में इसका उल्टा है, वहाँ पर व्यक्ति को साधन माना जाता है, राज्य को सर्वे सर्वा माना जाता है। जैसे वर्तमान में हम देख सकते हैं लोकतंत्र बहुत से देशों में प्रचलित है और कुछ देश तो ऐसे हैं जहां लोकतंत्र है नहीं, लेकिन वो भी अपने आप को लोकतंत्र कहलाना पसंद करते हैं। इंडिया, यूएसए, ब्रिटेन और बहुत सारे देश इसके बेस्ट एग्जाम्पल है। लोकतांत्रिक समाज के लक्षण, एक लोकतांत्रिक देश में हमें क्या-क्या मिल सकता है? हमें समानता देखने को मिलेगी, हमें न्याय देखने को मिलेगा, हमें स्वतंत्रता, बंधुता के जो अवधारणा है वो देखने को मिलेगी। लोग संविधान में विश्वास करेंगे, आस्था रखेंगे। वहाँ की न्यायपालिका स्वतंत्र होगी, वहाँ की प्रेस स्वतंत्र होगी, वहाँ विधि का शासन, रूल ऑफ लॉ का प्रचलन होगा, वहाँ जन भागीदारी होगी, वहाँ मल्टी पार्टी सिस्टम होगा, यानी राजनीतिक दल एक से अधिक होंगे तभी वहाँ पर चुनाव हो सकते हैं और लोकतंत्र की जो असली भावना है उसको लागू किया जा सकता है। वहाँ पर जो निर्वाचन प्रणाली होती है वो भी फ्री एंड फेयर इलेक्शन के बेसिस पे काम करती है। कुछ समाजवादी समाज के लक्षण हैं जिसमें न्याय, समता, स्वतंत्रता, सहयोग, व्यक्तिगत स्वतंत्रता तथा सामूहिक हित इन्वॉल्व होता है। और अब ये वाला जो समाज है लोकतांत्रिक समाजवादी, इसमें लोकतंत्र की विशेषता भी होती है और समाजवादी समाज की विशेषता भी होती है। दोनों को मिलाकर कहा, कहा जाता है लोकतांत्रिक समाजवादी समाज।
ये समाज राजनीतिक और सामाजिक रूप से लोकतंत्र होता है। समाज का स्वामित्व होता है जितने भी संसाधन होते हैं उन पर। ये मिश्रित विचारधारा है, मिक्स्ड आइडियोलॉजी है। इसमें समाजवाद की स्थापना होती है, अर्थात समाज में आर्थिक विषमता को दूर किया जाना इसका प्रमुख लक्ष्य होता है। संवैधानिक संस्थाओं में और लोकतांत्रिक संस्थाओं में विश्वास होता है। जन आंदोलन होते हैं, उनका अहिंसक रूप हमें देखने को मिल सकता है, मिलता ही है। समाजवाद की दो अवधारणाएं, जिसमें से एक है साम्यवाद और दूसरी हम इंडिया में देख सकते हैं कि लोकतांत्रिक समाजवाद। तो जो हिंसक रूप है या एकदम जो हाइट होती है समता स्थापित करने की, चाहे तरीके कैसे भी हों, तब उसको कहेंगे साम्यवाद। यानी ये भारत में मॉडल नहीं है, भारत वाला मॉडल है लोकतांत्रिक समाज और पूंजीवाद। इन दोनों के, साम्यवाद और पूंजीवाद दोनों के विरुद्ध ये विचारधारा पनपती है लोकतांत्रिक समाजवादी समाज। इसमें साधन और साध्य दोनों को नैतिक माना जाता है। यहाँ पर संसाधनों के समान वितरण को प्रमुखता दी जाती है। प्रशासनिक संस्थाएं, अब ये तो थी समाज की बात, तो यहाँ पर ये ध्यान रखना है कि समाज या देश परीक्षा में कुछ भी हो सकता है। तो हमने अहस्तक्षेपवादी की बात कर ली, हमने लोकतांत्रिक की बात कर ली, हमने प्रशासनिक की बात कर ली। ये जो भी समाज है या देश है, इसमें वर्तमान में अहस्तक्षेपवादी राज्य की अवधारणा कहीं भी प्रचलित नहीं है। तो वर्तमान का जो राज्य है, वर्तमान का जो देश मिलेगा, वो हमें प्रशासनिक देश मिलेगा, वो हमें जन कल्याणकारी, लोक कल्याणकारी समाज मिलेगा, देश मिलेगा। अब बात करते हैं हम प्रशासनिक संस्थाओं की। तो बड़ी सिंपल सी डेफिनेशन होती है, लेकिन परीक्षा में हम इसको लिख नहीं पाते। प्रशासनिक संस्थाएं किसको कहते हैं? ऐसी संस्थाएं जो प्रशासनिक काम करती हो, उनको हम प्रशासनिक संस्थाएं कहते हैं। ये विशेषज्ञता युक्त निकाय होता है, यानी विशेष ज्ञान होता है किसी भी काम को करने का प्रशासनिक संस्थाओं में। अब आपके पेपर में चाहे यूनिट थर्ड हो, यूनिट फोर्थ हो, यूनिट फिफ्थ हो, जो जो संस्थाएं आपको दिखती है वो सारी की सारी प्रशासनिक संस्थाएं हैं, चाहे वह रेलवे बोर्ड हो, चाहे वह निर्वाचन आयोग हो भारत का, चाहे वह यूपीएससी हो, चाहे यूजीसी हो, ये सारी प्रशासनिक संस्थाएं हैं। अब हमें प्रशासनिक संस्थाओं के उदाहरण याद करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अगर आप रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की बात कर रहे हैं, अगर आप यूपीएससी की बात कर रहे हैं, तो they all are administrative institutions in India, और हम इंडिया की बात कर रहे हैं, दूसरे देश का तो नाम ही नहीं लेना है हमें।
कुछ सरकारी एजेंसियां होती है, उनके कुछ टाइप होते हैं। एक होती है लाइन एजेंसियां, एक होती है स्टाफ एजेंसियां। जो लाइन एजेंसी होती है वो ग्रास रूट लेवल पर, ज़मीन पर काम करती है और उसका काम प्राथमिक प्रकार का होता है, संगठन का क्रियात्मक भाग है। एक होती है स्टाफ एजेंसियां या स्टाफ अभिकरण, ये सूचना, सलाह और परामर्श देती है, सूचना प्रोवाइड करवाती है, सलाह प्रोवाइड करवाती है, परामर्श प्रोवाइड करवाती है। और इनका लेवल होता है वो हेडक्वार्टर्स पर होता है, यानी ये ज़मीनी स्तर पर काम नहीं करती स्टाफ एजेंसियां। तो सरकारी एजेंसियां या तो लाइन एजेंसी होंगी या स्टाफ एजेंसी होंगी, ये सरकारी एजेंसियों के टाइप है। अब प्रशासनिक संस्थाओं के प्रकार देख लेते हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। कुछ प्रशासनिक संस्थाएं ऐसी होती है जिनका उल्लेख संविधान में होता है, उन प्रशासनिक संस्थाओं को संवैधानिक संस्था कहा जाता है। फॉर एग्जाम्पल वित्त आयोग, संघ लोक सेवा आयोग यानी यूपीएससी, ये संवैधानिक संस्था है। कार्यपालिका है, न्यायपालिका है, विधायिका है, संसद है, ये सारी क्या है, संवैधानिक। कुछ ऐसी होती है जिनका गठन संसद या राज्य विधान मंडल द्वारा बनाए गए अधिनियम द्वारा होता है। या तो संसद कानून बनाए या राज्य विधानमंडल कानून बनाए, तो जो संसद या राज्य विधानमंडल के बनाए हुए कानून के तहत जो गठित संस्था होती है वो कहलाती है सांविधिक संस्था। और सांविधिक संस्था के उदाहरण के रूप में हम ये देख सकते हैं जैसे यूजीसी, तो ये यूजीसी एक्ट के तहत बनी हुई संस्था है। एक होती है कार्यकारी आदेश द्वारा स्थापित। बहुत सारे प्रश्न ऐसे होते हैं उसमें हमें उत्तर देखने को मिलता है कि योजना आयोग जो नीति आयोग से पहले था या वर्तमान नीति आयोग, इनमें क्या होता है कि हम ऐसे बोल सकते हैं कि ये कार्यपालिका द्वारा स्थापित है, कार्यकारी आदेश द्वारा स्थापित है, कार्यकारी प्रस्ताव द्वारा स्थापित है। ऐसे संस्थाओं को कार्यकारी आदेश द्वारा स्थापित संस्थाएं कहा जाता है। एक शब्द यहाँ पर विशेष रूप से गौर करने लायक है, एक होता है गैर संवैधानिक, एक होता है गैर संवैधानिक सांविधिक। तो जो गैर संवैधानिक है और गैर सांविधिक है, इसका मतलब ये नहीं है कि ये असंवैधानिक है। कभी भी असंवैधानिक शब्द का प्रयोग नहीं करना है, गैर संवैधानिक या गैर सांविधिक शब्द का प्रयोग करना है।
तो ये कार्यकारी आदेश द्वारा जो स्थापित संस्थाएं होती है वो गैर सांविधिक है और गैर संवैधानिक भी है। ये परामर्शदात्री सलाहकारी संस्था भी होती है। ये तीनों का मिक्सड अप होता है, यानी संवैधानिक भी मिलेगी इनमें, सांविधिक भी मिलेगी, सांविधिक को वैधानिक भी कहा जाता है, और एक मिलेगी कार्यकारी आदेश द्वारा स्थापित। अब कुछ एग्जाम्पल है संवैधानिक के और सांविधिक के। संवैधानिक में कार्यपालिका आती है, कार्यपालिका में राष्ट्रपति है, उसका स्पष्ट उल्लेख है संवैधानिक यानी संविधान के, भारत के संविधान के अनुच्छेद में कार्यपालिका का वर्णन है, विधायिका का वर्णन है, न्यायपालिका का वर्णन है, निर्वाचन आयोग का वर्णन है, पब्लिक सर्विस कमीशन यानी लोक सेवा आयोग का वर्णन है, S C S T O B C commission का वर्णन है, जीएसटी काउंसिल का वर्णन है, controller and auditor general CAG Bharat का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक का वर्णन है, अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया इसका वर्णन है, वित्त आयोग का वर्णन है। ये सारी संवैधानिक संस्थाएं हैं। लेकिन हमारे सिलेबस में कार्यपालिका है, विधायिका है, न्यायपालिका है, निर्वाचन आयोग है, फाइनेंस कमीशन है, यूपीएससी है। तो ये हमारे इतने सिलेबस में दिए हुए हैं। कुछ सांविधिक संस्थाएं भी है हमारे सिलेबस में, जिसमें नीति आयोग है, इसको हम कार्यकारी प्रस्ताव द्वारा स्थापित संस्था में भी ले सकते हैं। एनएचआरसी है, ह्यूमन राइट कमीशन, सीआईसी है, केंद्रीय सूचना आयोग है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यानी यूजीसी है, केंद्रीय सतर्कता आयोग है, सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन ये भी है, नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी एनआईए है, रेलवे बोर्ड है, नेशनल कमीशन फॉर वीमेन, राष्ट्रीय महिला आयोग, राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग, बाल अधिकार संरक्षण आयोग और लॉ कमीशन ऑफ इंडिया और भारत के लोकपाल। ये सारे सांविधिक है क्योंकि इनकी स्थापना संसद के या राज्य संसद के अधिनियम द्वारा हुई है, तो इनको बोलते हैं सांविधिक। अब कार्यपालिका के प्रकार के बारे में बात करते हैं तो उसमें एक प्रकार होता है एकल कार्यपालिका तथा बहुल कार्यपालिका। तो एकल कार्यपालिका में क्या होता है कि सारी की सारी कार्यपालिका शक्ति एक ही व्यक्ति के हाथ में होती है, जैसा यूएसए में है। सबसे स्ट्रॉन्ग एग्जाम्पल अगर देखना हो हमें तो वो हमें मिलता है यूएसए में। यूएसए में कार्यपालिका शक्ति सारी की सारी राष्ट्रपति में निहित होती है और उसी तरीके से इंडिया में भी है। इंडिया में ये कहा गया है कि भारत की समस्त जो कार्यपालिका शक्ति होती है उसका जो हेड होगा वो राष्ट्रपति होंगे।
एक होता है बहुल कार्यपालिका, प्लूरल एग्जीक्यूटिव। इसका मतलब है कि जितनी भी कार्यपालिका शक्ति होगी वो एक ग्रुप होगा, पर्सन्स का, लोगों का ग्रुप होगा, उस ग्रुप में निहित होगी। तो ऐसी व्यवस्था स्विट्जरलैंड में पाई जाती है। वैसे आमतौर पर जितने भी देश हैं उनमें से लगभग अधिकांश देश एकल कार्यपालिका वाले माने जाते हैं। प्रशासनिक संस्थाओं की भूमिका, रोल ऑफ Administrative Institutions. अब जो प्रशासनिक संस्थाएं होंगी वो काम करेंगी तो वो ऐसा ही काम करेगी, एक तो प्रशासनिक काम करेगी, लोगों के जनहित के लिए, लोक कल्याणकारी राज्य के रूप में जो संस्थाएं होंगी वो काम करेगी, विधायी काम भी करेंगी, अर्धविधायी काम भी करेगी, राजनीतिक विकास, आर्थिक विकास, सुपर नियामकीय भूमिका में भी होगी। कुछ प्रशासनिक संस्थाएं ऐसी होती है जैसे telecom regulatory authority of India TRAI, भारतीय दूरसंचार विनियामक प्राधिकरण। ये क्या काम करता है? ये सारी जितनी भी जो कंपनीज हैं अपने नेटवर्किंग की, दूरसंचार की, ये जो हमें नेटवर्क उपलब्ध कराती है, उन सारी कंपनियों को, मोबाइल कंपनियों को रेगुलेट करने का काम करता है, सुपर नियामकीय भूमिका में होता है ट्राई। और एक समन्वयकारी प्रवृत्ति। तो ये प्रशासनिक संस्थाओं की भूमिकाओं के कुछ उदाहरण हैं। प्रशासनिक संस्थाओं की प्रकृति कैसी होती है? कोई संस्था विधायी प्रकृति की होती है, जैसे संसद, इसका काम क्या होता है? विधायी, यानी कानून बनाने का काम है। कुछ न्यायिक होती है, जैसे सुप्रीम कोर्ट है, हाई कोर्ट्स है, ये न्यायिक है। कुछ अर्ध न्यायिक है, कोई भी एग्जाम्पल हो सकता है अर्ध न्यायिक में, एनएचआरसी है, नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन है। तो ये कुछ न्यायिक और कुछ अर्ध न्यायिक प्रकृति की होती है। कुछ नियामकीय प्रकृति की होती है, जो जिसका काम होता है रेगुलेट करना, अपने अंदर आने वाली बॉडीज़ को रेगुलेट करना। कुछ सलाहकारी प्रवृत्ति की होती है, जो केवल सलाह देती है, जैसे नीति आयोग है, या नीति आयोग के स्थान पे जो था पहले योजना आयोग, वो सलाहकारी प्रवृत्ति की है। कुछ नियोजन प्रकृति की है, और इसमें कुछ मिक्सअप भी पाया जाता है। एक सलाहकारी और नियोजन प्रकृति दोनों की प्रकृति की एक संस्था भी हो सकती है, और कल्याणकारी प्रकृति की। तो ये प्रशासनिक संस्थाओं की प्रकृति है। अब कार्यपालिका का एक रूप हमें ये भी देखने को मिलता है कि कार्यपालिका दो प्रकार की होती है संसदीय प्रणाली में। दुनिया में बेसिकली दो सिद्धांत पाए जाते हैं शासन करने के, एक संसदीय प्रणाली और एक अध्यक्षात्मक प्रणाली। संसदीय प्रणाली का सबसे सुंदर उदाहरण है ब्रिटेन और भारत।
और अध्यक्षात्मक प्रणाली का सबसे अच्छा उदाहरण है, जो टिपिकल एग्जाम्पल जिसको हम बोल सकते हैं, वो है यूएसए। तो संसदीय प्रणाली में कार्यपालिका के दो रूप होते हैं, एक नाम मात्र की कार्यपालिका होती है, एक वास्तविक कार्यपालिका होती है। तो जो नाम मात्र की कार्यपालिका है उसका उदाहरण है भारत में राष्ट्रपति, और भारत में वास्तविक कार्यपालिका है वो कहलाती है भारत में मंत्री परिषद, और वो भी प्रधानमंत्री के नेतृत्व में। संसदीय प्रणाली में दो प्रकार की कार्यपालिका, जिसमें एक होती है वास्तविक, तो भारत में वास्तविक कार्यपालिका है मंत्री परिषद, वो भी प्रधानमंत्री के नेतृत्व में, और नाम मात्र की कार्यपालिका nominal, nominal executive, that is Bharat में द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। व्यवस्थापिका के पतन के कारण, ये कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि एक होती है लेजिस्लेचर, एक होती है एग्जीक्यूटिव, एक होती है जुडिशरी। तो सरकार में ये तीन अंग होते हैं, इनमें से एक अंग जब पावरफुल हो जाता है, जैसे एग्जीक्यूटिव बहुत ज़्यादा पावरफुल हो रही है, तो दूसरे अंग का ह्रास हो जाता है, उसमें थोड़ी कमी आती है, तो अब उसको बोला जाता है व्यवस्थापिका का पतन हो रहा है, डिक्लाइन ऑफ लेजिस्लेचर। क्यों हो रहा है, इसके कुछ कारण हैं। लेजिस्लेचर में जो लोग बैठते हैं वो विधायक, सांसद होते हैं, उनमें विशेषज्ञता का अभाव देखने को मिल रहा है। ऐसा, ऐसी बात नहीं है कि सब में ही अभाव है, लेकिन बहुत सारे कारण ऐसे हैं कि वहाँ पर विशेषज्ञता नहीं होती, बहुदलीय प्रणाली होती है, बहुत सारी, बहुत सारी दलों से मिलकर सरकार बनती है, तो बहुदलीय प्रणाली भी एक व्यवस्थापिका के पतन का कारण है। प्रशासनिक राज्य की अवधारणा का उदय हो गया है, टाइम नहीं होता, विधायी काम करने के लिए समय नहीं है, इसलिए व्यवस्थापिका का पतन हो रहा है। तकनीकी रूप से संसद में या विधान परिषद, विधानसभा में जाने वाले लोग इतने सक्षम नहीं होते हैं कि वो टेक्निकल चीज़ों को समझ सके, और वर्तमान में टेक्नोलॉजी अपना प्रभाव दिखा रही है। शैक्षणिक पृष्ठभूमि भी एक कारण है। कभी-कभी बहुत बड़ी सुपर पावर के रूप में कैबिनेट होती है, तो कैबिनेट बहुत ज़्यादा शक्तिशाली होने के कारण व्यवस्थापिका का पतन हो रहा है, क्योंकि सब लोगों से विचार विमर्श नहीं हो पाता है। न्यायिक पुनरावलोकन, जुडिशल रिव्यू, जिसके कारण से न्यायिक सक्रियता बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, तो ये भी एक व्यवस्थापिका का पतन का कारण है। प्रदत्त व्यवस्थापन, डेलीगेटेड लेजिस्लेशन, ये भी व्यवस्थापिका के पतन का एक कारण है। और अपॉर्चुनिस्टिक पॉलिटिक्स यानी अवसरवादी राजनीति।
नेक्स्ट, न्यायिक पुनरावलोकन, जुडिशल रिव्यू। कानूनों की समीक्षा करने को, कोई भी कानून अगर बनाया गया है तो संसद ने वो कानून सही बनाया है या नहीं बनाया है, या उस कानून को लागू किया गया है तो सही किया गया है या नहीं किया गया है, इस प्रकार की जो कानूनों की समीक्षा का जो काम होता है वो आता है न्यायिक पुनरावलोकन के दायरे में। तो ये केवल और केवल न्यायालय को ये अधिकार है कि वो किसी भी कानून की समीक्षा कर सकते हैं। और न्यायिक सक्रियता का बेस होता है ये जुडिशल एक्टिविज्म का बेस क्या होता है? जुडिशल रिव्यू, न्यायिक पुनरावलोकन। न्यायिक पुनरावलोकन कहाँ कहाँ किया जा सकता है? कोई वैधानिक त्रुटि हो, कानून में त्रुटि हो, कोई कोई जो प्राधिकारी है जो कानून को बनाने में सक्षम है उसके द्वारा स्व विवेक की जो शक्ति दी हुई होती है उसको, उसका कोई दुरुपयोग कर ले तो न्यायिक पुनरावलोकन हो सकता है उसका। कोई प्रक्रिया संबंधी त्रुटि रह गई हो तो न्यायिक पुनरावलोकन हो सकता है। तथ्य अन्वेषण में त्रुटि हो गई हो तो न्यायिक पुनरावलोकन हो सकता है। या किसी कानून बनाने वाली संस्था ने उस चीज पर कानून बना दिया जिसके, जिसका पावर ही नहीं था उसके पास, तो ऐसे बोल सकते हैं हम कि अधिकार क्षेत्र का अभाव हो तो भी न्यायिक पुनरावलोकन किया जा सकता है। लोकतांत्रिक प्रशासन, यहाँ पर शब्दों पर थोड़ा सा गौर करना है कि एक ऐसा प्रशासन जो लोकतांत्रिक हो, यानी शासन की एक ऐसी प्रणाली जिसमें जनता भागीदार हो, जनता का हित ही अंतिम हित हो, अंतिम ध्येय हो, जनप्रतिनिधियों की जो भावना होती है उसको कार्मिक कर्मचारी उसी रूप में लागू करे जिस रूप में उनकी जनता ने जनप्रतिनिधियों को वोट देकर चुना है। न्यायपालिका का सम्मान होता है इस प्रकार के प्रशासन में, संविधान की सर्वोच्चता होती है, ये आदर्श आधारित होता है, इसमें कार्मिकों के उत्तरदायित्व निश्चित होते हैं। एक होता है प्रेशर ग्रुप, इंटरेस्ट ग्रुप, दबाव समूह है या हित समूह है, और एक राजनीतिक दल। तो दबाव समूह है और राजनीतिक समूह है, वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, हमेशा इससे प्रश्न पूछे जाते हैं। दोनों में क्या अंतर होता है, क्या लक्षण होते हैं, और अंतर होता है तो किस बात पर होता है, ये सीखेंगे अभी। दबाव समूह है, कोई भी एक समूह होता है उसके खुद के कोई हित होते हैं, अगर वो अपने हितों के लिए सक्रिय रूप से गठित है तो उसको हम कह सकते हैं ये दबाव समूह है। ये सब जगह पाए जाते हैं, महिलाओं के दबाव समूह मिलेंगे, कार्मिकों को मिलेंगे, कर्मचारियों के मिलेंगे, डॉक्टर्स के मिलेंगे, टीचर्स के मिलेंगे, प्रशासनिक अधिकारियों के मिलेंगे, मजदूर, किसान, संगठन, विद्यार्थी, सब प्रकार के।
ये दबाव समूह होते हैं। ये सरकार पर दबाव बनाने का काम करते हैं और अपने हितों की पूर्ति के लिए नीतियों को अपने पक्ष में, नीतियों को प्रभावित करने का काम करते हैं। इसकी कुछ तकनीकें होती है, कुछ साधन होते हैं, कुछ तरीके होते हैं। उनमें से नियुक्तिकरण, लॉबीइंग, अपने पक्ष में लोगों को एकत्र करना, प्रचार व्यवस्था, ये सारे दबाव समूहों के तरीके होते हैं जिनसे वो सरकारों से बात मनवाने में अपनी भूमिका निभाते हैं। भारत में राजनीतिक दल, और वो भी नेशनल पार्टी, राष्ट्रीय राजनीतिक दल, तो वर्तमान में कुल छह दल हैं वर्तमान में, जिसमें से आम आदमी पार्टी राष्ट्रीय राजनीतिक दल है, बहुजन समाज पार्टी राष्ट्रीय राजनीतिक दल, Bharatiya Janata Party, Communist Party of India Marxist, Indian National Congress INC जिसको कांग्रेस कहा जाता है, नेशनल पीपल्स पार्टी एनपीपी, ये हैं। और तीन को लास्ट ईयर हटा दिया था। तो ये सूचना अपडेट होती रहती है, ये थोड़े समय पहले की है। रा, राष्ट्रीय राजनीतिक दल कुल छह दल। दबाव समूहों के दो उदाहरण, तो इसमें बहुत सारे उदाहरण हैं। एसोचैम है, शिरोमणि अकाली दल है, AIFUCT है, BKU Bharatiya Kisan Union, BCI Bar Council of India, All India Trade Union Congress, Bharatiya Mazdoor Sangh, NSUI, ABVP, SFI, Indian Medical Association, ABRSM, RUCTA, ये टीचर्स के ऑर्गेनाइजेशन है। तो ये सारे दबाव समूहों के उदाहरण हैं। वित्त आयोग के गठन की प्रक्रिया, वित्त आयोग कैसे गठित होता है? संविधान के भाग 12 में उल्लेख है, अनुच्छेद 280 एक में वित्त आयोग का। Very very important article 280 और संविधान का भाग 12। इसमें पांच सदस्य होते हैं, एक अध्यक्ष और चार सदस्य। हर पांच वर्ष बाद या उससे पहले भी राष्ट्रपति द्वारा वित्त आयोग का गठन किया जाता है। अभी हाल ही में 31/12/2023 को नया वित्त आयोग गठित हुआ है, सोलहवां। वित्त आयोग का कार्यकाल जनरली पाँच वर्ष के लिए होता है, उसको पहले भी गठित किया जा सकता है, लेकिन वो रिपोर्ट देता है वो पाँच साल के लिए देता है। अब तक सोलह वित्त आयोग गठित हो चुके हैं। सोलहवां 2023 में हुआ था। प्रथम वित्त आयोग उन्नीस सौ इक्यावन में गठित हुआ था। सोलहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष डॉक्टर अरविंद पानगड़िया।
ये नीति आयोग के पूर्व उपाध्यक्ष हैं और कोलंबिया विश्वविद्यालय के प्रोफेसर हैं डॉक्टर अरविंद पनगड़िया, सोलहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष। नीति आयोग की स्थापना 1 जनवरी 2015 को हुई थी और वो भी मंत्रिमंडल प्रस्ताव द्वारा। तो इसको हम ये कह सकते हैं कि ये एक ऐसी संस्था है, ऐसी प्रशासनिक संस्था है जो कार्यकारी प्रस्ताव द्वारा स्थापित हुई है। कार्यकारी प्रस्ताव द्वारा स्थापित प्रशासनिक संस्था है ये। ये योजना आयोग के स्थान पर आया है, यानी पहले योजना आयोग था, अब नहीं है, अब नीति आयोग है। नीति आयोग के चेयरमैन होते हैं वो एक्स ऑफिशियो प्रधानमंत्री होते हैं। प्रधानमंत्री जो भी होंगे वो पदेन पद पर आते ही नीति आयोग के चेयरमैन हो जाएंगे, अध्यक्ष हो जाएंगे। वर्तमान में श्री नरेंद्र मोदी नीति आयोग के चेयरमैन हैं। नीति आयोग के उपाध्यक्ष जो होते हैं वो प्रधानमंत्री द्वारा नियुक्त होते हैं और वर्तमान में सुमन कुमार बेरी, सुमन कुमार बेरी जो कि एक अर्थशास्त्री हैं, वो नीति आयोग के उपाध्यक्ष हैं। राष्ट्रीय विकास परिषद, नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल, इसकी स्थापना 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को हुई थी और ये भी केंद्रीय मंत्रिमंडल के प्रस्ताव से गठित एक प्रशासनिक संस्था है, लाइक नीति आयोग। योजना आयोग भी केंद्रीय मंत्रिमंडल के प्रस्ताव से गठित बॉडी थी, उसकी जगह नीति आयोग था, नीति आयोग है वो भी कार्यकारी प्रस्ताव द्वारा गठित है और एनडीसी भी केंद्रीय मंत्रिमंडल के प्रस्ताव से गठित है। इसको गैर संवैधानिक या गैर सांविधिक, गैर सांविधिक और संविधानेतर संस्था भी कहा जाता है। संघ लोक सेवा आयोग यूपीएससी कॉन्स्टिट्यूशनल है। इसका उल्लेख आर्टिकल 3152, 323, 315 से लेकर 323 तक इसका उल्लेख है संघ लोक सेवा आयोग का। संविधान के अनुच्छेद 315 में के अनुसार इसकी स्थापना हुई है। पहली बार इसकी स्थापना हुई थी 1926 में और इसके जो कार्य हैं उनका वर्णन है अनुच्छेद 320 में। इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली है। काम क्या है यूपीएससी के? ये देश की सबसे बड़ी भर्ती एजेंसी है। परीक्षा करवाना, भर्ती की रीतियां, तरीके, मैनर्स तय करना, नियुक्ति करना, नियुक्ति के लिए रिकमेंडेशन देना, प्रोन्नति, पदोन्नति यानी प्रमोशन, ट्रांसफर में प्रमोशन, अंतरण, अनुशासनिक मामले, परामर्श, अनुशासन के अगर मामले हो जाते हैं तो उसमें परामर्श दिया जाता है, यानी ये एक स्टाफ का काम करता है, ये स्टाफ एजेंसी का काम करता है। और अन्य विषय जो राष्ट्रपति सौंपे, ये यूपीएससी का काम है।
यूजीसी विश्वविद्यालय अनुदान आयोग, इसकी स्थापना 28 दिसंबर उन्नीस सौ तिरपन को हुई थी। इसके दो उद्देश्य हैं मेनली कि ये यूनिवर्सिटी की जो एजुकेशन है, विश्वविद्यालयी शिक्षा, उसके स्टैंडर्ड्स का समन्वय, कोऑर्डिनेशन और उनकी गाइडलाइन, उसके मेंटेनेंस, उसके बारे में सारा यही देखते हैं कि विश्वविद्यालय शिक्षा के मानक क्या होंगे। और बहुत सारे कॉलेजेस को, यूनिवर्सिटीज़ को फंड्स देती है, फंड्स, निधियाँ, ग्रांट्स देती है यूजीसी, क्योंकि इसके नाम में ही जी लिखा हुआ है ग्रांट्स। और ये विश्वविद्यालय है तो जाना कहीं नहीं है आपको, यहाँ पर दिया हुआ है, इसके काम दिए हुए हैं, उद्देश्य दिए हुए हैं। औपचारिक स्थापना इसकी नवंबर 1956 में हुई थी, लेकिन पहले इसकी स्थापना उन्नीस सौ तिरपन में हो चुकी थी। ये एक सांविधिक निकाय है, यानी संसदीय अधिनियम के तहत यूजीसी एक्ट, संसद ने यूजीसी एक्ट बनाया 1956, उसके तहत स्थापित है। अर्थात संविधान बनते समय इसका उल्लेख नहीं था, संविधान के किसी अनुच्छेद में नहीं है, तो ये सांविधिक कहलाती है। इसका हेडक्वार्टर्स भी नई दिल्ली है। ये इसका मोटो है ज्ञान विज्ञान विमुक्ते। निर्वाचन आयोग, जिसको हम ईसीआई कहते हैं, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, इसकी स्थापना 25 जनवरी 1950 को हुई थी और इसकी स्थापना के दिन को नेशनल वोटर्स डे कहा जाता है। नेशनल वोटर्स डे, राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जाता है 25 जनवरी को। इसके जो सदस्य हैं वो 1950 से उन्नीस सौ नवासी तो एक सदस्यीय रहा है ये निकाय। फिर जब मतदान करने की उम्र 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष की गई, तब, तब इसको 3 सदस्यीय बनाया गया उस समय। उसके थोड़े से बाद में उन्नीस सौ नवासी से 90 तक, फिर वापस से इसको एक सदस्य में कन्वर्ट कर दिया गया और उसके बाद से फिर से 1993 से लेकर 2024 तक 3 सदस्य। वर्तमान में हालत ये है कि वर्तमान में एक ही सदस्य काम कर रहे हैं, एक सदस्य ने अभी रिसेंटली ही इस्तीफा दिया है और एक सदस्य पहले नहीं थे, यानी अभी वर्तमान में एक है और हो सकता है 3-4 दिन में वापस से ये 3 सदस्यीय आयोग बन जाए। इसका हेडक्वार्टर भी नई दिल्ली है।
केंद्रीय समाज कल्याण बोर्ड, इसकी स्थापना 12 अगस्त उन्नीस सौ तिरपन को हुई है। वर्तमान में ये एक सरकारी कंपनी है। कंपनी की जो भी कंपनी एक्ट 1956 या 2013 के तहत रजिस्टर्ड है वो कंपनी। गठन की अधिसूचना महिला एवं बाल विकास मंत्रालय भारत सरकार द्वारा जारी की जाती है और ये एक गैर सरकारी संगठन है, केंद्रीय समाज कल्याण बोर्ड। काम ये करता है कि ये समाज कल्याण का काम करता है। रेलवे बोर्ड का गठन वैसे तो 1905 में रेलवे बोर्ड अधिनियम के द्वारा हुआ है। हेडक्वार्टर जिसका नई दिल्ली है। सदस्य 2020 के पुनर्गठन के बाद पाँच है। वेरी इंपॉर्टेंट। और ये रेल मंत्रालय के अंतर्गत आता है रेलवे बोर्ड। और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जिसका हेडक्वार्टर मुंबई है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इसी का हेडक्वार्टर मुंबई है। Reserve bank of India RBI, इसको बैंकों का बैंक कहते हैं। पैसे वालों की नगरी वैसे भी मुंबई होती है, तो आरबीआई का मुख्यालय मुंबई है। स्थापना इसकी एक अप्रैल 1935 को हुई और कौन से अधिनियम के तहत? 1934 भारतीय रिजर्व बैंक अधिनियम। शुरू में ये प्राइवेटली ओन्ड था, निजी स्वामित्व में था, फिर 1949 में इसका राष्ट्रीयकरण किया गया। पहले मुख्यालय भी इसका कोलकाता में था, लेकिन दो साल बाद उन्नीस सौ सैंतीस में मुंबई स्थापित कर दिया, इसको स्थानांतरित कर दिया। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का कार्यालय भी नई दिल्ली में है। इसकी स्थापना 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को हुई, मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के तहत। इसके सदस्य भी अध्यक्ष सहित पांच होते हैं, यानी एक प्लस चार। राष्ट्रीय में होते हैं एक प्लस चार और राज्य वाले में होते हैं एक प्लस दो। अब कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे जो डिस्क्रिप्टिव पूछे जाएंगे, थोड़ा सा जल्दी जल्दी मैं बता देता हूं आपको। एक है प्रशासकीय राज्य। प्रशासकीय राज्य एडमिनिस्ट्रेटिव स्टेट। प्रशासन का अर्थ होता है सेवा करना, देखभाल करना। और राज्य, राज्य जिसको स्टेट कहा जाता है, raajneetivigyan का जो टॉपिक है राज्य, उसमें चार तत्व माने गए हैं। उसमें से एक तत्व होता है शासन या सरकार, और उस सरकार का मूर्त रूप वो कहलाता है प्रशासन। तो प्रशासन और राज्य दोनों का एक मिक्सअप, प्रशासकीय राज्य एक ऐसा राज्य है जो किस पर डिपेंड है? पूरा प्रशासन पर डिपेंड है। यानी राज्य जो प्रशासनिक हो, प्रशासनिक राज्य का अर्थ है कि वहां पर सारे के सारे कार्य प्रशासन द्वारा संपादित किए जाते हैं। वर्तमान में इतनी इंपॉर्टेंस हो गई है प्रशास-, प्रशासन की।
प्रशासकीय राज्य की कुछ विशेषताएं होती है कि इसमें सशक्त कार्यपालिका होती है। गवर्नमेंट के तीन ऑर्गन्स हैं, लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव एंड जुडिशरी। तो ये वाला जो पार्ट है एग्जीक्यूटिव का पार्ट, ये बहुत ज़्यादा स्ट्रोंग होता है, क्योंकि ये वाला पार्ट ही मूलतः प्रशासन करता है, तो इसको स्ट्रोंग होना ही पड़ेगा प्रशासकीय राज्य में। तो जब एक पार्ट स्ट्रोंग होगा तो विधायिका और न्यायपालिका है वो कमजोर होंगी, उनका ह्रास होगा, नौकरशाही पर निर्भरता बढ़ेगी, विशेषज्ञता बढ़ेगी, इसकी निश्चित संरचनाएं होंगी, इसके निश्चित प्रक्रियाएं होंगी, नागरिक केंद्रित शासन होगा, नागरिक को केंद्र में रख के प्रशासन की कार्यविधि संपादित की जाएगी। ये सकारात्मक राज्य की अवधारणा पर आधारित होता है, जबकि अहस्तक्षेपवादी राज्य होता है वो नकारात्मक राज्य के दर्शन पर आधारित होता है। सकारात्मक कहने का मतलब ये है कि नागरिकों की चिंता करेंगे, खाली नहीं छोड़ेंगे, अकेला नहीं छोड़ेंगे। अहस्तक्षेपवादी में ये सोचा जाता है कि जो व्यक्ति कर रहा है करने दो, उसको मत डिस्टर्ब करो, हस्तक्षेप मत करो, तो वो होता है नकारात्मक राज्य। लेकिन सकारात्मक में ऐसा नहीं होता। सकारात्मक में प्रोएक्टिव स्टेप्स लिए जाते हैं कि व्यक्ति चाहे कुछ करे या नहीं करे, सरकार चिंता करेगी। ऐसे राज्य की प्रकृति क्या होती है, स्थायी होती है। ये विधि के शासन पर, डेमोक्रेसी पर, रूल ऑफ लॉ पर बेस्ड होता है ये प्रशासकीय राज्य। और इसका जो विश्वास होता है लोकतांत्रिक प्रक्रियाओं में और संवैधानिक संस्थाओं में, वो बहुत ज़्यादा होता है। कुछ कार्यपालिका के प्रकार <clears throat> हैं जो देख लेते हैं। कार्यपालिका एक होती है नाम मात्र की कार्यपालिका, एक होती है वास्तविक कार्यपालिका। ये संसदीय प्रणाली में भेद पाया जाता है। और जो नॉमिनल या सेरेमोनियल या टिचुलर, ये सैद्धांतिक होती है। उदाहरण है ब्रिटेन में क्राउन और भारत में राष्ट्रपति। और जो रियल एग्जीक्यूटिव होती है, एक्चुअल रियल, वो होती है भारत में प्रधानमंत्री के नेतृत्व में मंत्रिपरिषद। एक प्रकार होता है अध्यक्षीय और संसदीय कार्यपालिका। अध्यक्षीय में कार्यपालिका और व्यवस्थापिका स्पष्ट रूप से अलग-अलग होती है, कोई भेद नहीं होता नॉमिनल और रियल। डबल कार्यपालिका होती नहीं है। Dual executive is not found in the presidential form of government, but in India कार्यपालिका का निर्माण व्यवस्थापिका में से होता है। कार्यपालिका बनती किससे है? व्यवस्थापिका से। यहाँ पर नाम मात्र और वास्तविक का भेद पाया जाता है।
एकल कार्यपालिका, सारी की सारी कार्यपालिका शक्ति एक व्यक्ति में ही निहित होती है, उसको कहते हैं एकल कार्यपालिका। बहुल कार्यपालिका स्विट्जरलैंड में होती है, व्यक्तियों के समूह में कार्यपालिका शक्तियां निहित होती है। एक होती है शाही कार्यपालिका, जो तानाशाही वाले देश होते हैं या राजतंत्र वाले देश होते हैं, उसमें वंश वंशानुगत व्यवस्था होती है, जैसे अरब कंट्रीज हैं, नॉर्थ कोरिया है, इसकी तानाशाही तो वेरी फेमस है एज you know all. निर्वाचित कार्यपालिका, जहाँ पर कोई भी प्रकार का हो, चाहे डायरेक्ट हो चाहे इनडायरेक्ट इलेक्शन हो, और उसके तहत जो कार्यपालिका निर्वाचित होती है, जैसे USA, India, Britain and other democratic countries, उनमें तो इसको बोलते हैं इलेक्टेड एग्जीक्यूटिव। कार्यपालिका और व्यवस्थापिका के संबंध, इसमें मूल जो सिद्धांत होता है वो होता है शक्ति पृथक्करण का सिद्धांत। इसको चेक एंड बैलेंस का सिद्धांत भी कहते हैं। संबंध दोनों में बहुत ही घनिष्ठ है, लेकिन एक दूसरे के सहयोग समन्वय पर निर्भर है। एक दूसरे के अधिकारों का सम्मान करना पड़ेगा कार्यपालिका और व्यवस्थापिका को। कार्यपालिका की शक्तियों में वृद्धि हो गई है और महत्व में वृद्धि हो गई है, तो एक अंग के महत्व में वृद्धि होने से दूसरे अंग में थोड़ी सी कमी आती है, तो उसी कारण विधायिका का पतन हो रहा है। प्रशासनिक राज्य की अवधारणा बहुत तेजी से बढ़ रही है, प्रदत्त विधायन बढ़ रहा है, जो दूसरों को तकनीकी का तीव्र विकास करने में भी सहायता दे रहा है और संचार के नवीनतम साधनों का विकास हो रहा है, विशेषज्ञों है विशेषज्ञों का बोलबाला बढ़ रहा है। किसी भी लोकतांत्रिक देश में नौकरशाही की क्या भूमिका हो सकती है? Role of bureaucracy in a democratic country. प्रजातांत्रिक देशों में नौकरशाही की भूमिका। प्रजातांत्रिक कहते ही इसका मतलब हो गया कि यहाँ पर जनता पावरफुल है, जनता का शासन है। और नौकरशाही क्या होती है? प्रशासनिक अधिकारियों कर्मचारियों का एक समूह होता है। तो जितने भी काम करने होते हैं प्रशासन को, वो सारे के सारे राजनीति के निर्देशन में करने होते हैं। यानी जनता के जो प्रतिनिधि होते हैं वो जनता की इच्छा को रिप्रेजेंट करते हैं, और वो कहाँ होते हैं? राजनीतिक पदों पर। तो वो सारे जितने काम बोलेंगे वो प्रशासन को करने पड़ेंगे। वो विकास कार्यक्रम, योजनाओं का क्रियान्वयन, उनको तटस्थ रहना पड़ता है प्रशासनिक कर्मचारियों को, अनामता का सिद्धांत अपनाना पड़ता है, बिना नाम के काम करना पड़ता है। निर्व्यक्तिक तार्किक रूप से नौकरशाही को वेबर ने इसी चीज से डिफाइन किया है। निर्व्यक्तिक तार्किक कार्यकुशलता का पर्याय माना है। नौकरशाही लिखित नियमों पर जोर देती है, गोपनीयता का सिद्धांत अपनाती है, एक निश्चित पद सोपानिक ढांचे में अवस्थित होती है, निश्चित वेतन पाती है, आजीविका व्यवस्था होती है। नौकरशाही का कोई अन्य विकल्प नहीं है अभी तक, इसलिए नौकरशाही अवश्यंभावी है। बुराइयों के रूप में नौकरशाही को एक मानसिकता माना जाता है।
और लोकतंत्र में नौकरशाही सबसे सबसे बढ़िया ज्ञात विकल्प है, इसका कोई विकल्प, अन्य विकल्प अभी तक मिला नहीं है। ये प्रशासन की स्थिरता को बनाए रखती है, विशेषज्ञता होती है, क्योंकि काम करने में विशेष ज्ञान इनमें कूट कूट के भरा होता है, कार्य विभाजन पाया जाता है और जनता की इच्छा का सद्भावपूर्वक क्रियान्वयन किया जाता है। ये है किसी भी लोकतांत्रिक देश में नौकरशाही की भूमिका। लेकिन जो मॉडल मैक्स वेबर ने विकसित किया था वो विकसित देशों में तो अच्छी तरीके से लागू हो सकता है, लेकिन विकासशील देशों में नौकरशाही उतना इफेक्ट नहीं डाल पाई जितना मैक्स वेबर ने बताया है। निर्वाचन आयोग का संगठन और कार्य। निर्वाचन आयोग की स्थापना 25 जनवरी 1950 को हुई थी। एक सदस्यीय आयोग रहा ये 1950 टू 1989 और तीन सदस्यीय आयोग रहा ये 1993 से लेकर 2024 तक। वर्तमान में ये एक ही सीईसी है, चीफ इलेक्शन कमिश्नर, और अभी दो, दो को अभी नियुक्त किया जाना है जिनकी नियुक्ति शीघ्र ही होगी। श्री राजीव कुमार वर्तमान में चीफ इलेक्शन कमिश्नर है, एकमात्र। निर्वाचन से संबंधित कुछ अनुच्छेद हैं कि भारत में चुनाव का प्रशासन कैसे होता है, तो ये आर्टिकल है आर्टिकल 324, आर्टिकल 325, 326, 327, 328 एंड 329। सारे के सारे जो निर्वाचन है वो संसद के हों, चाहे राज्य विधानमंडल के हों, चाहे राष्ट्रपति के हों, चाहे उपराष्ट्रपति के हों, उन सब के लिए एक निर्वाचन आयोग की व्यवस्था की गई है आर्टिकल 324 में। एक होती है निर्मा-, निर्वाचक नामावली, वोटर लिस्ट, उसके बारे में भी इस आर्टिकल में बताया गया है कि उसका प्रिपरेशन यानी उसको, उसको निर्माण करवाना, उसको उसका अधीक्षण करवाना, उसका निर्देशन करवाना, नियंत्रण करवाना, ये सारे ईसीआई के अंडर में होंगे। निर्वाचक नामावली में यानी वोटर लिस्ट में सबके वोट का मतलब एक होगा, सबको बराबरी का दर्जा दिया गया है, ये कहा गया है आर्टिकल 325 में। आर्टिकल 326 में जो हम बोलते हैं कि मैं 18 वर्ष का हो गया हूँ, अब मैं मतदान कर सकता हूँ, तो जो वयस्क मताधिकार दिया गया है लोकसभा और राज्य विधानसभाओं के निर्वाचन की जो रीति है उसमें, वो वयस्क मताधिकार आर्टिकल 326 अनुच्छेद, भारत के संविधान के अनुच्छेद 326 में उसका वर्णन है। 327 में विधानमंडल निर्वाचनों के बारे में संसद की शक्ति का प्रावधान है और राज्य विधानमंडल के निर्वाचनों में उस राज्य विधानमंडल की क्या शक्ति होगी इसकी बात 328 में की गई है।
और जो निर्वाचन के मामले होते हैं उसमें जनरल मामलों में जो न्यायालय होते हैं, कोर्ट्स होते हैं, वो हस्तक्षेप नहीं कर सकते, ये बात कही गई है आर्टिकल थ्री टू नाइन में। ये भारत में चुनाव के प्रशासन से जुड़े हुए अनुच्छेद थे जो आर्टिकल थ्री टू फोर से लेकर आर्टिकल थ्री टू नाइन तक हैं। Very very important article three two six, three two four. ECI, election commission of India आयोग के कार्य और शक्तियां। प्रशासनिक काम करता है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, निर्वाचन आयोग, चुनाव आयोग, चुनाव का प्रशासन करने में प्रशासनिक सलाहकारी काम भी है। अगर सांसदों की अयोग्यता पर कोई प्रश्न होगा तो राष्ट्रपति को सलाह देने का काम ईसीआई करेगा। अर्ध न्यायिक काम भी करता है, लड़ाई हो गई, मतभेद हो गए, उनको सुलझाना। शक्तियां और कार्य, चुनाव कार्यक्रम की घोषणा, अभी आप दो तीन दिन में ही देखेंगे कि चुनाव कार्यक्रम की घोषणा ईसीआई करता है, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया। जो मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट होता है, आचार संहिता, आदर्श आचार संहिता, उसका निर्धारण भी ये करता है। चुनाव कार्यक्रम कैसा होगा, कितने चरणों में होगा, निर्वाचन क्षेत्र कौन-कौन से होंगे, उनका निर्धारण करना, परिसीमन करना जनसंख्या के आधार पर, ये सारे काम पहले हो चुके होते हैं चुनाव से। वोटर लिस्ट तैयार करना, निर्वाचक नामावली जिसको बोलते हैं, एपिक तैयार करवाना जिसको हम वोटर आईडी कहते हैं, voter ID, elector photo identity card, EPIC. राजनीतिक दलों को मान्यता देना, चुनाव चिन्ह का आवंटन करना, स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव कराना, फ्री एंड फेयर इलेक्शन करवाना, और इसमें न्यायिक शक्तियां भी होती है और इसकी शक्तियां मानी गई है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का संगठन और कार्य, आरबीआई का संगठन। आरबीआई में जो केंद्रीय बोर्ड होता है उसकी नियुक्ति या नामन चार वर्ष के लिए होता है। सरकारी और गैर सरकारी दोनों प्रकार के निदेशक इसमें होते हैं। केंद्रीय बोर्ड इसका जो कामकाज होता है आरबीआई का, वो केंद्रीय बोर्ड से ही गवर्न होता है। और जो भारतीय रिजर्व बैंक एक्ट है उसके तहत सरकार इस बोर्ड को बनाती है, नियुक्त करती है। रिजर्व बैंक के जो काम है कि एक तो ये बैंकों का बैंक होता है, बैंकों का बैंक। हम, हम हमें जब लोन लेना होता है तो हम बैंक के पास जाते हैं, लेकिन बैंक के बैंक को लोन लेना होता है तो रिजर्व बैंक के पास आते हैं। ये मौद्रिक नीति निर्धारित करता है, रिसर्च करता है, आंकड़े उपलब्ध करवाता है।
मुद्रा निर्गम करता है, निर्गम करता है, विनियमन है, वित्तीय बाजार, वित्तीय समावेशन का काम करता है, विकास करता है, उपभोक्ताओं को टीचिंग जो उनको गाइड करना है, उनमें जागरूकता का कार्य करना है। सरकार का बैंक होता है और जितना ऋण होता है उसका मैनेजर होता है। विदेशी मुद्रा को कैसे मैनेज करना है ये काम देखना है, भुगतान और निपटान प्रणाली को देखता है, ये रिजर्व बैंक के काम है। प्रशासनिक संस्थाओं की भूमिका ये हम देख चुके हैं। प्रशासनिक है तो प्रशासनिक काम तो होंगे ही, विधायी और अर्ध न्यायिक, अर्ध विधायी भी होंगे, लोक कल्याणकारी भी होंगे, आर्थिक सामाजिक विकास भी होंगे। विकास करने में प्रशासनिक संस्थाओं की भूमिका है, न्यायिक अर्ध न्यायिक काम, प्रशासनिक राजनीतिक विकास और सामाजिक मूल्यों का। एक कॉन्सेप्ट है लोक कल्याणकारी राज्य, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, वेलफेयर स्टेट। इसको हिंदी में कल्याणकारी या लोक कल्याणकारी राज्य भी कहा जाता है। इसका मूल उद्देश्य क्या है कि सामाजिक सुरक्षा और नागरिक कल्याण और जनता का हित जहां तक इन्वॉल्व होता है वहां पर कल्याणकारी राज्य का कॉन्सेप्ट आता है। इसके लक्षण होते हैं, यह लोकतंत्र पर आधारित होता है, यह सकारात्मक राज्य के दर्शन पर आधारित है। केवल दो ही राज्य ऐसे हैं जो नकारात्मक दर्शन पर है, एक तो कहलाता है पुलिस राज्य और एक कहलाता है अहस्तक्षेपवादी। बाकी के जो समाजवादी है या लोक कल्याणकारी राज्य हैं ये सारे सकारात्मक राज्य के दर्शन पर आधारित है। समानता, न्याय, समाजवादी, ये सारी विशेषताएं हैं वेलफेयर स्टेट की। जो मिश्रित अर्थव्यवस्था है वो अपनाई जाती है वेलफेयर स्टेट में। मूलतः ये समाजवाद या समाज में आर्थिक, आर्थिक जो विषमता होती है उसको दूर करने के लिए ये लाया जाता है। इसकी कॉन्सेप्ट ये है कि इसमें कोई भी प्रकार का शोषण नहीं होता वेलफेयर स्टेट में। और जो सर्विस डिलीवरी होती है, आम नागरिकों को सर्विस, उसका कार्य अच्छा होता है, सेवा प्रदान। और ऐसा राज्य वेलफेयर स्टेट हमेशा स्थायित्व देने वाला होता है, स्थायित्व। नागरिकों को अधिकार देने पर, यानी सिटीजन्स को राइट देने पर बिलीव करता है ऐसा राज्य कि वो सिटीजन्स को राइट दे, सशक्त बनाए। ये लोक कल्याणकारी या कल्याणकारी राज्य या वेलफेयर स्टेट है। न्यायपालिका के कार्य, न्यायपालिका के कार्य है, जब हम किसी भी कोर्ट में जाते हैं, हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट, तो वो क्या करता है, मुकदमा अपना स्वीकार करता है, वाद ग्रहण करना, ये न्यायपालिका का मूल काम है, मूल काम। एक होता है अपीलीय अधिकारिता। कोई भी एक अधीनस्थ न्यायालय है, लोअर कोर्ट है, उसका जो डिसीजन होता है उसके खिलाफ हायर कोर्ट में अपील की जा सकती है, तब उसको बोलते हैं अपीलीय अधिकारिता। अधीनस्थ न्यायालय के निर्णय के खिलाफ उच्च न्यायालय में जो हम अपील करते हैं वो उस न्यायालय की अपीलीय अधिकारिता है, अपीलीय अधिकारिता। एक होता है अभिलेख न्यायालय, कि किसी भी सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट, कोई भी जो हायर कोर्ट है, वो चाहे सुप्रीम कोर्ट हो या हाई कोर्ट है, उसके जजमेंट होते हैं वो नीचे के कोर्ट्स के लिए नज़ीर के रूप में माने जाते हैं, उदाहरण के रूप में। संविधान की रक्षा का काम करता है न्यायपालिका। जितने भी संविधान के प्रावधानों का कोई अगर उल्लंघन हो रहा है तो ऐसे कानूनों को नल एंड वॉइड घोषित करना, उनको रिजेक्ट करना। मौलिक अधिकारों की रक्षा, अनुच्छेद 32 में पांच प्रकार की रिट्स का उल्लेख है, बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, प्रतिषेध, अधिकार परीक्षा और उत्प्रेषण। सुप्रीम कोर्ट के लिए एक चीज़ कही गई है, the protector and guarantor of the fundamental rights. Article 32 के तहत सुप्रीम कोर्ट एंड आर्टिकल 226 के तहत हाई कोर्ट में जा सकता है कोई भी व्यक्ति मौलिक अधिकारों की रक्षा के लिए। आर्टिकल 32 एंड आर्टिकल 226 ये मौलिक अधिकारों की रक्षा के लिए राइट्स दिए गए हैं। न्यायिक समीक्षा, जुडिशल रिव्यू, जिसको हम पढ़ चुके हैं कि ये संविधान का निर्वचन, interpretation of the constitution of India. विधायिका के काम, विधायी कार्य, कार्यपालिका पर नियंत्रण, संविधान संशोधन का काम, बजट पर चर्चा, अन्य वित्तीय कार्य, निर्वाचन, ये विधायिका के काम है। निर्वाचन में प्रेसिडेंट का, राष्ट्रपति का, उपराष्ट्रपति का, लोकसभा स्पीकर का, डिप्टी स्पीकर का और राज्यसभा के वाइस चेयरमैन का। किसी भी प्रकार की नियुक्ति है उसका अनुमोदन करना और पद से हटाना। वास्तव में ये सारा काम पीएम और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के लिए ज़रूरी है कि पीएम है और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है, यही वास्तव में उसका अनुमोदन करते हैं, या जितने भी है वो विधायिका के काम इसमें होते हैं। न्यायिक काम, विधायिका न्यायिक काम भी करती है, सुनने में थोड़ा अजीब लगता है लेकिन है, संसदीय विशेषाधिकार है, ये स्पेशल राइट है संसद का। विधायिका को जनमत का बैरोमीटर माना जाता है, यानी जनता अगर अच्छा काम करेगी तो उसको दोबारा चांस देंगे।
और हो सकता है कि आपको दोबारा चांस नहीं मिलेंगे, इसलिए इसको जनमत का बैरोमीटर कहा जाता है। विभिन्न समितियां और आयोगों की नियुक्तियां, ये भी विधायिका का काम है। अब एक कॉन्सेप्ट आता है राजनीतिक दल और दबाव समूह, दोनों में कंपैरिजन है। लेफ्ट साइड में राजनीतिक दल, ये कुछ ऐसे लोगों का समूह है जो समान विचारधारा दृष्टिकोण पर आधारित है। ये संविधान के प्रावधानों के अंतर्गत किसी भी राष्ट्र का राजनीतिक विकास चाहते हैं, यानी उद्देश्य तो राजनीतिक शक्ति के माध्यम से राष्ट्र का विकास है, और वो भी संवैधानिक प्रावधानों के तहत। और इनके प्रकार हैं विचारधाराओं के अकॉर्डिंग, एक राइट विंग, लेफ्ट विंग ऐसे बोला जाता है, प्रतिक्रियावादी, रूढ़िवादी, सुधारवादी, उदारवादी, ये सब राजनीतिक दलों के प्रकार हैं। ये तो है एक नेचुरल व्यवस्था जो राजनीतिक दलों की हर देश में पाई जाती है। दलीय व्यवस्था के अनुसार एक दलीय, द्विदलीय, बहुदलीय, ये किसी भी देश में अलग-अलग व्यवस्थाएं हो सकती है। अधिकतर देशों में द्विदलीय ही मिलता है, बहुदलीय भी मिलता है, एक दलीय बहुत कम देशों में है, जैसे चाइना में। एक होता है दबाव समूह है, हित समूह है, हितैषी समूह है, प्रेशर ग्रुप्स कहते हैं। ये लोगों का समूह है जो अपने हितों की पूर्ति के लिए सरकार पर दबाव डालते हैं, वो भी संगठित होकर। लेकिन ये समूह का हित होता है। अगर विद्यार्थी वर्ग है तो वो विद्यार्थी वर्ग की बात करेगा, मजदूर संगठन है तो वो मजदूर की बात करेगा। यहाँ पर राजनीतिक शक्ति प्राप्त नहीं करना चाहते ये लोग, चुनाव भी नहीं लड़ते, लेकिन अपने समूह की हितों की रक्षा के लिए ये कुछ काम करते हैं, जैसे नियुक्तिकरण है, लॉबिंग है, प्रचार व्यवस्था, राय को प्रभावित करना। और आजकल सोशल मीडिया पर भी बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंसर हो गए हैं, तो वो भी उसको अफेक्ट करते हैं। इसका प्रकार है वो भारत में अविकसित है। ये बहुत सारे व्यवसाय समूह, जाति समूह, धर्म से रिलेटेड देखा जाता है। लोकतांत्रिक देश में प्रशासन के लक्षण, कुछ हेडिंग्स मैं बता रहा हूँ इसमें कि लोकतांत्रिक प्रशासन में जनता सर्वे सर्वा होती है। सरकार के अंग जो होते हैं, कार्यपालिका, न्यायपालिका, विधायिका, उनमें स्पष्ट रूप से शक्तियों का विभाजन पाया जाता है। चेक एंड बैलेंस का रूल पाया जाता है, प्रशासन पर नियंत्रण होता है। चेक एंड बैलेंस, अवरोध एवं संतुलन, विधिक बराबरी, everyone is equal before law, हर व्यक्ति कानून के समक्ष समान है। संविधानवाद में आस्था रखता है लोकतांत्रिक प्रशासन, यानी जितनी भी चीज़ें हैं कि संविधान में जो जो चीज़ें वर्णित है उसको साध्य मानेंगे। संविधान साधन है संविधानवाद को प्राप्त करने के लिए, उसमें स्वतंत्रता, समता, जन सहभागिता, मौलिक अधिकार, ये सब है, इनमें आस्था रखी जाती है।
विधि का शासन, रूल ऑफ लॉ, ये पाया जाता है डेफिनेटली किसी भी डेमोक्रेटिक एडमिनिस्ट्रेशन में। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। स्वतंत्र न्यायपालिका पाई जाती है, समानता और स्वतंत्रता के मूल्य पाए जाते हैं, उत्तरदायित्व की भावना होती है, रिस्पॉन्सिबिलिटी की, सौहार्द होता है, समन्वय की भावना, प्रेस की स्वतंत्रता, मीडिया को स्पष्ट रूप से बोलने का पावर होता है, किसी भी व्यक्ति को अपनी अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता मिलती है, इसमें विकेंद्रीकरण पाया जाता है, तटस्थ प्रशासन होता है। और ये अब तक की जितनी भी प्रणालियां ज्ञात है उनमें सर्वश्रेष्ठ प्रणाली है लोकतंत्र। आज तक दूसरी कोई प्रणाली ऐसी मिली नहीं है जो इसको रिप्लेस कर सके। एक नीति आयोग, नीति आयोग के काम क्या है कि एक तो सरकारी संघवाद को बढ़ावा देना है, नीति निर्माण करना है और कार्यक्रमों की रूपरेखा। एक बहुत इम्पोर्टेंट काम है जो नीति आयोग ने 2018 में स्टार्ट किया था। प्रश्न ऐसा पूछा नहीं जाएगा, लेकिन आकांक्षी जिलों का एक प्रोग्राम जो नीति आयोग द्वारा आकांक्षी जिलों का, यानी जितने भी देश के अंडर डेवलप्ड जो डिस्ट्रिक्ट हैं उनको एस्पिरेंट डिस्ट्रिक्ट बोला जाता है। एस्पिरेंट्स, एस्पिरेंट कैटेगरी में अवार्ड देता है ये। और आकांक्षी जिलों का कार्यक्रम एडीपी, ये नीति आयोग की पहल है। नीति निर्माण और कार्यक्रम बनाना और अनुवीक्षण यानी मॉनिटरिंग करना और इवेल्युएट करना कौन सी पॉलिसी किस लेवल पर कहाँ है। थिंक टैंक है ये, देश का सुप्रीम थिंक टैंक। पूर्ववर्ती जो योजना आयोग था, जो योजना बनाने का काम करता था, उसकी जगह ही नीति आयोग आया है। नीति आयोग नीति निर्माण का टॉप इंस्टीट्यूट है, नीति निर्माण का सबसे बेहतरीन जो निकाय है <coughs> वो है नीति आयोग। ये गैर संवैधानिक है क्योंकि इसका जिक्र संविधान में नहीं है। ये तो एक एक दो हज़ार पंद्रह को जन्मा, संविधानेतर है, संविधान के बाद की चीज़ है, संविधान से इतर है, गैर वैधानिक है, यानी संसदीय अधिनियम द्वारा बना हुआ नहीं है, यानी गैर वैधानिक या गैर सांविधिक। एक चीज विशेष रूप से ध्यान रखना कि गैर संवैधानिक कभी भी असंवैधानिक नहीं होता है।
गैर संवैधानिक और असंवैधानिक दोनों बराबर नहीं है। असंवैधानिक शब्द का इस्तेमाल हमें नहीं करना है। इसके उद्देश्य हैं परामर्श, साझा दृष्टिकोण, आर्थिक नियोजन, इकोनॉमिक प्लानिंग, योजना बनाना, सहकारी संघवाद, कोऑपरेटिव फेडरलिज्म, यानी संघ यानी केंद्र सरकार और राज्य सरकारें मिलजुल कर काम करें, दैट इज कोऑपरेटिव फेडरलिज्म। क्षमता निर्माण, कैपेसिटी बिल्डिंग, राज्यों की क्षमता बढ़ाएं, देश में जितने भी प्रशासनिक संस्थाएं हैं उनकी क्षमता बढ़ाएं, नवाचारों की पहल करें, think tank, the supreme think tank body of country, समन्वय, बहुत सारी संस्थाएं, बहुत सारे डिपार्टमेंट्स, उन सब में कोऑर्डिनेशन कैसे बिठाना है। और state of the art resource centre है ये, देश के सर्वोत्तम उत्तम संसाधन सेंटर के रूप में ये काम करता है। ये नीति आयोग की <coughs> भूमिका। यूजीसी के कार्य, विश्वविद्यालयों को विकास और मॉनिटरिंग या अनुरक्षण सहायता देना, महाविद्यालयों को, विश्वविद्यालयों को देना है और महाविद्यालयों को देना है, कॉलेज और यूनिवर्सिटी दोनों को विकास और अनुरक्षण सहायता। अब विद्यार्थी वर्ग को क्या दे रहे हैं, छात्रावास है, जैसे यूजीसी के हॉस्टल होते हैं, रिसर्च में फेलोशिप दी जाती है यूजीसी द्वारा, नेट करने पर, जेआरएफ करने पर रिसर्च फेलोशिप दी जाती है। जो टीचर्स होते हैं संकाय विकास, उनके लिए minor research project, major research project, seminar, इस टाइप की चीज़ें होती है। महाविद्यालयों में स्वायत्तता देना, ग्रेडिंग करना, खेल कूद की इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ाना, शिक्षण और शोध कार्यों में गुणवत्ता एवं उत्कृष्टता, यूजीसी के द्वारा नैक ग्रेडिंग का प्रोविजनल है और उसमें इन्होंने यूपीई ये, अब वर्तमान में ये सिस्टम चेंज हो चुका है, लेकिन आपके सिलेबस में यूजीसी है तो उसमें आप दे सकते हैं। स्वायत्त महाविद्यालय का दर्जा देना, मानव संसाधन विकास केंद्र के रूप में टीचर्स को ट्रेनिंग देना, ये सब काम होता है। राजभाषा संवर्धन का काम, कल्चरल और शैक्षिक आदान प्रदान का कार्य करना, राष्ट्रीय पात्रता परीक्षा यानी नेट परीक्षा का आयोजन करवाना, 1984 से चल रही है ये। सेट परीक्षा का पर्यवेक्षण यूजीसी द्वारा किया जाता है, छात्रवृत्तियां दी जाती है, खिलाड़ियों को प्रोत्साहन दिया जाता है, एससी एसटी ओबीसी माइनॉरिटी हेतु कार्यक्रम, महिला अध्ययन केंद्र, मूल्य आधारित शिक्षा, आईसीटी का इंटीग्रेशन, स्किल डेवलपमेंट, मुक्त और दूरस्थ शिक्षा, डिस्टेंस एजुकेशन और साथ में प्रकाशन। अब यहाँ पर एक चीज़ विशेष रूप से उल्लेखनीय है कि अगर आप किसी भी ऐसी परीक्षा में बैठ रहे हैं जिसमें आपको किसी भी संस्था का काम पूछा जाता है तो ये काम तो फिक्स होता है।
कोई भी संस्था होगी, प्रशासनिक संस्था होगी, तो वो अपनी एक रिपोर्ट जरूर प्रकाशित करती है, ठीक है। बाकी नाम उसके नाम में ही निहित होता है। विश्वविद्यालय अनुदान, तो दो तीन काम तो आप नॉर्मल ही लिख सकते हो, फिर एक काम ऐसा लिख सकते हो, समन्वय सब में लिख सकते हो, लेकिन आपको याद करके ही जाना चाहिए। अच्छी बात यही होती है। <coughs> रेलवे बोर्ड, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। रेलवे बोर्ड, रेलवे बोर्ड की जो किताबें आप पढ़ रहे हो, जो मटेरियल आप पढ़ रहे हो, उसमें 2020 में जो चेंज हुआ है रेलवे बोर्ड की स्ट्रक्चर का, वो हो सकता है वो नहीं मिले, तो ये रिवाइज हुआ है रेलवे बोर्ड की संगठनात्मक संरचना। रेलवे मंत्रालय के अंतर्गत आता है केंद्रीय रेल मंत्री, रेल राज्य मंत्री, फिर रेल मंडल, रेलवे बोर्ड। रेलवे बोर्ड में वर्तमान में एक अध्यक्ष और चार सदस्य होते हैं। पहले एक अध्यक्ष और सात हुआ करते थे, हुआ करते थे 2020 तक। अब कितने होते हैं? एक प्लस चार। एक अध्यक्ष या रेलवे बोर्ड के सीईओ कह सकते हो आप, उसके बाद चार सदस्य, infrastructure, traction, rolling stock, operational business development और फाइनेंस। 2020 से पहले रेलवे बोर्ड में एक अध्यक्ष और सात सदस्य होते हैं, होते थे, बट अब जो रिवाइज्ड आया है उसमें 2020 में एक अध्यक्ष और चार सदस्य होंगे, यानी पांच सदस्य होंगे। रेलवे मंडल जो होता है वो भारतीय रेलवे के बोर्ड ऑफ मैनेजमेंट की तरह तरह काम करता है, और रेलवे मंडल एक निगमित निकाय है, इसके, इसके लिए इसके समस्त फैसले इसकी मीटिंग में लिए जाते हैं। द लास्ट टॉपिक, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के कार्य। Established in 1993 and its headquarters is in New Delhi. राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग ये काम क्या करता है? मानवाधिकार, किसी भी मनुष्य को जन्म से मनुष्य होने के नाते जो अधिकार प्राप्त होते हैं उनको बोलते हैं मानवाधिकार। और मानवाधिकार के लिए एक नेशनल बॉडी, राष्ट्रीय मानवाधिकार, और वो भी आयोग। आयोग का मतलब है कि एक संस्था नहीं है, ये एक सामूहिक आयोग है, इसमें कुछ एक से ज़्यादा मेंबर होंगे, यानी decisions will be taken collectively. तो ये देखो इसके काम क्या है, आयोग के क्या कृत्य है। वो खुद की प्रेरणा से या कोई पीड़ित व्यक्ति कुछ उसको कहे तो शिकायत के बारे में जांच कर सकता है मानवाधिकार की। जैसे कोई भी मानवाधिकार के उल्लंघन का मामला आता है तो आप उसको संज्ञान ले सकता है, वो खुद या पीड़ित व्यक्ति शिकायत करे तो जांच कर सकता है। किसी भी न्यायालय के समक्ष लंबित अगर कोई कार्यवाही है तो उसमें वो मध्यस्थता कर सकता है।
किसी जेल का निरीक्षण कर सकता है कि भाई आप लोग पीटते तो नहीं हो, मनुष्यों को कैसे रखते हो, कम से कम उनको मानवाधिकार तो है या नहीं है, उस मामलों पर सरकार को सिफारिश कर सकता है। और कोई भी काम जो मानवाधिकार के लिए उसको अच्छा लगता हो तो संविधान में जो प्रावधान है उसके अकॉर्डिंग उपायों की सिफारिश कर सकता है। और जो आतंकवाद के कार्य हैं और जो मानव अधिकारों के उपभोग में विघ्न डालते हैं उनको रिव्यू करना और अनुसंधान करना, उसका संवर्धन करना, जागरूकता फैलाना, गैर सरकारी संगठनों और संस्थाओं के प्रयासों को उत्साहित करना, और भी बहुत सारे काम ऐसे हैं जो मानव अधिकारों के संवर्धन के लिए समय समय पर उसको आवश्यक लगे वो काम कर सकते हैं। और ये जांच से संबंधित जो शक्तियां होती है वो इतनी होती है कि इनको एक सिविल कोर्ट जितनी शक्तियां राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग को है। तो ये आज की आपकी क्लास थी। धन्यवाद।